में तो आज क्लास ट्वेल्थ का ऑब्जेक्टिव यानी कि बारहवीं का ऑब्जेक्टिव हिंदी जो साइंस वाले विद्यार्थियों को हुआ था, आज उसी का ऑब्जेक्टिव है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि भक्त भक्तमाल किसकी रचना थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ए यानी नाभादास। दोस्तों ये सेट नंबर ई है। दूसरा क्वेश्चन है कि हिंदी कहानी हिंदी कहानी के विकास के मील का पत्थर कौन सी कहानी मानी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी यानी पंच परमेश्वर। जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसका पहला, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि कामायनी। अब देखिए पुत्र वियोग शीर्षक कविता के कवित्री कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सुभद्रा कुमारी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पांचवा है कि मालती किस कहानी का पात्र है? यानी कि मालती रोज नामक कहानी का पात्र है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छः यानी कि कह रहा है कि ज्ञानेंद्रपति की कविता कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। हिंदी साहित्य का सूर्य किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सूरदास। नाभादास का काव्य रचना कौन था? नाभादास का काव्य रचना कौन था? तो इस मेरे दोस्तों नाभादास का नाभादास का काव्य रचना क्षेत्र कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी वृंदावन। अब सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चार में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दस है कि मुक्तिबोध का जन्मस्थल कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा श्योपुर। गोद में सोने वाला, इस गोद में सोने वाला, इसका आंसर हो जाएगा यानी कि बालक। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बारह दे रखा है कि गुरु के समीप रहने वाला को क्या कहते हैं? गुरुकुल। और जिसका खंडन न किया हो उसको क्या कहते हैं? अखंडीय। और क्वेश्चन नंबर चौदह है कि जिसका जन्म पहले से हुआ हो तो उसका क्या होगा आंसर? यानी कि बड़ा भाई यानी अग्रज। अब देखिए मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर यानी कि पंद्रह है, पंद्रह है कि जिसके पास जिसके पास जिसके बिना काम ना चले उसको क्या कहते हैं? यानी क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, इसका आंसर होगा अपरिहार्य। और क्वेश्चन नंबर सोलह है जो खाने योग्य हो उसे खाद्य कहते हैं। अनल का पर्यायवाची शब्द यानी कि आग हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर अठारह है कि आयुष्मान का आयुष्मान का पर्यायवाची चिरंजीवी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस यानी कि झंझट, यानी इसका आंसर हो जाएगा आपका सी यानी बवाल। अब है क्वेश्चन नंबर बीस यानी डरावना का शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? यानी कि भयानक। आस्तीन का सांप होना यानी कि आस्तीन का सांप होना यानी इसका आंसर हो जाएगा डी यानी घर में, घर में छी, ऐसा ही कोई कोई ऑप्शन होगा, यहाँ कट गया है। अब देखिए बाईस का क्वेश्चन है यानी कि हाथ का मैल हो जाना यानी कि तुच्छ होना। माथा ठकना यानी कि इसका आंसर हो जाएगा आपका सी यानी आशंका।
अब देखिए कह रहा है चौबीस नंबर की तूती बोल का मुहावरा कौन सा होगा, यानी कि चौबीस का हो जाएगा बी यानी कि धाक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है उल्टी गंगा बहना, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा सी यानी कि विपरीत कार्य करना। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस दे रखा है कि रसोई, रसोई सब घर का कौन सा समास होगा, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा तत्पुरुष समास। चंद्रशेखर आजाद कौन सा समास हो जाएगा, बहुव्रीहि समास। वनमानुष शब्द का कौन सा समास हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी तत्पुरुष। त्रिफला का कौन सा समास, इसका द्विगु हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर थर्टी का कह रहा है कि धीरे धीरे का शब्द कौन सा समास है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए यानी कि अव्ययीभाव समास। और सूरदास किस भाषा का कवि था, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी कि ब्रज भाषा का। अब क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि दलित साहित्य, दलित साहित्य का सौंदर्य के नामक आलोचना पुस्तक किसने लिखा था, ओम प्रकाश वाल्मीकि। और ओ सदा नीरा यानी कि इसका शीर्षक कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी डी यानी कि गहरे का विश्वास विशाल। अब क्वेश्चन नंबर चौंतीस दे रखा है कि किसकी विजयी सेना की नागरिकों की पंक्ति किस पाठ से ली गई है, तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस जो है उसका आंसर हो जाएगा ए यानी कि हार जीत से। और क्वेश्चन नंबर पैंतीस है अशोक वाजपेयी का मूल कहाँ है, सागर मध्य प्रदेश में हुआ था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि कलर की मौत जो है वो कि किस कलर का नाम था, कलर की मौत शीर्षक का कलर का क्या नाम था, तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का ऑप्शन हो जाएगा इवान, ऑप्शन नंबर ए यानी। और सैंतीस का हो जाएगा ईमानदार का विलोम यानी बेईमान। अब देखिए question number thirty eight, question number, question number thirty eight यानी कि आवरण शब्द का विलोम क्या हो जाएगा, अनावरण। और ऊंचा का हो जाएगा नीचा विलोम शब्द। और फोर्टीन का क्वेश्चन है कि कठोर शब्द का विलोम हो जाएगा कोमल। और लीडर मैनचेस्टर जब वो कौन था, वो विश्व शिक्षक था, कृष्णमूर्ति जो था वह विश्व शिक्षक था। उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ था, तो इसका हो जाएगा आंसर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बयालीस होगा, उन्नीस सौ बयालीस ये नहीं होगा, उन्नीस सौ बयालीस हो जाएगा। तिरिच किस प्रकार की रचना थी, तो ये हो जाएगा आपका तिरिच जो है वो आधुनिक त्रासदी, समझ गए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर यानी कि फोर्टी फोर यानी कि मोहन राकेश का बचपन का क्या नाम था, तो यानी कि मोहन गुलनानी। और कवि रघुवर राय का पिता का क्या नाम था, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का आंसर हो जाएगा हरदेव सहाय। अब फोर्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर है कि प्राकृतिक वर्णन की संबंधित किससे है, तो यानी कि इसका हो जाएगा आंसर उषा। कवियों के कवि के कौन किसे कहा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर ए यानी कि शमशेर बहादुर शाह सिंह, शमशेर बहादुर सिंह हो जाएगा। अब फोर्टी एट का देखिए कि भूषण की कविता का कौन था, तो वीर रस का जहाँ भय वहाँ मेघा नहीं हो सकती, यानी कि इसका हो जाएगा आपका सिपाही की माँ, नहीं सॉरी सिपाही की माँ, हाँ सिपाही की माँ। अब देखिए जे जे कृष्णमूर्ति यानी कि इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा? जिद्दू कृष्णमूर्ति। पंचायती राज जो है वो पंच परमेश्वर से, और किसी किसी में ईमान दे रखा है। और ये हो जाएगा अंतोक्षण की ये क्लर्क की मौत से ली गई है। और एक लेख और एक पत्र में भक्त किसको पत्र क्या है, यानी कि ये सुखदेव को पत्र लिखा गया है। तो क्वेश्चन नंबर तिरपन का हो जाएगा यानी कि question answer number A, Sukhdev को लिखा था पत्र। यानी कि तेरी कराई तेरी कुरमाई हो गई, यानी कि किससे लिया गया तो उसने कहा था। ज्ञानोन्द्रपति किस प्रशासनिक पद पर थे, यानी कि ये कारा अध्यक्ष पर थे। अब क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी सिक्स, यानी कि कृष्ण शब्द का विलोम हो जाएगा शुक्ल, और स्तुति का हो जाएगा निंदा, और संध्या का विलोम हो जाएगा परातः, दूषित का हो जाएगा यानी कि स्वच्छ, शेष का विलोम हो जाएगा अब शेष, शेष का विलोम हो जाएगा अब, अब अशेष, अशेष, अवशेष नहीं अशेष हो जाएगा। आलस्य, आलस्य का विशेषण हो जाएगा आलसीपन, ठीक है। अध्यापक का उपसर्ग क्या हो जाएगा, यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है, अध्यापक का ये हो जाएगा अध, और सपरिवार का उपसर्ग सौ। अंकुरित शब्द का प्रत्यय क्या हो जाएगा, अंकुरित शब्द यानी सिक्सटी फोर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी इत, महिमा में इमा प्रत्यय हो जाएगा। और आनंद में कौन सा समास है, यानी कि सिक्सटी सिक्स में हो जाएगा बी अव्ययीभाव समास। नवरत्न का कौन सा समास हो जाएगा, यानी द्विगु समास। चंद्रमौली शब्द जो है वो किस, वो कौन सा समास है, यानी चंद्रमौली हो जाएगा द्विगु समास। आकाश पाताल का मुहावरा का अर्थ हो जाएगा आकाश पाताल एक करना यानी बहुत परिश्रम करना, कठिन परिश्रम करना। मुट्ठी में करना यानी हो जाएगा इसका भ्रम हो जाएगा, मुट्ठी में करना हो जाएगा यानी कि बस में करना। और यात्रा जो है ये क्या है, पुल्लिंग है। चमक, चमक है ऑप्शन नंबर बी यानी स्त्रीलिंग। और संधि के कितने भेद है, तो सेवेंटी थ्री का हो जाएगा यानी कि तीन भेद है संधि के। अब देखिए चौहत्तर में कि पुराण शब्द का विशेषण पौराणिक हो जाएगा। और भीड़ को क्या कहते हैं, भीड़ कौन सा संज्ञा है, यानी कि समूहवाचक संज्ञा है ये। अब ग्राम का विशेषण ग्रामीण हो जाएगा, ग्राम का विशेषण ग्रामीण हो जाएगा। और कारक के कितने प्रकार है, तो आठ प्रकार है। और सिक्सटी एट का आंसर हो जाएगा यानी कि यह नया माल है, यानी कि नया शब्द क्या है, यह नया माल है तो नया शब्द है सी यानी कि विशेषण है। और जिसने गुरु की दीक्षा ली तो वो कौन सा शब्द कहलाएगा, दीक्षित। और शिव का उपासक क्या कहलाता है, शिव का उपासक क्या कहलाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यानी शैव।
अब देखिए question number thirty one, eighty one, eighty one का अर्धनारीश्वर कौन लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। चंद्रधर शर्मा गुलेरी का उसने कहा था। और शीर्षक शिक्षा का शीर्षक जे जे कृष्णमूर्ति। निम्न निम्न में से किस कहानी का गैंग्रीन यानी कि रोज सिपाही की माँ यानी कि मोहन राकेश लिए ओ सदा ये क्या है? यह एक निबंध है। जयप्रकाश नारायण के रचित क्या है? संपूर्ण क्रांति। बालकृष्ण भट्ट भारतेंदु युग का है और भैरवा जो है वो तुलसीदास लेखक है। बीजक, बीजक यानी कि कबीरदास लिखा है। रक्षक में, रक्षक में प्रत्यय हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अक, ऑप्शन नंबर सी यानी अक, परलोक में हो जाएगा पर। नाइन्टी थ्री में अज्ञान में हो जाएगा उपसर्ग यानी कि अज्ञान में ऑप्शन हो जाएगा अ। और नाइन्टी फोर में हो नकलची करना यानी कि नाइन्टी फोर का ऑप्शन हो जाएगा आपका डी यानी ची। यशोदा का यशो जोड़ दा, संसार का हो जाएगा सम जोड़ सार। अब नाइन्टी सेवन का पवन में हो जाएगा पौ जोड़ अन और उद्योग में हो जाएगा उत जोड़ योग उद्योग। अब देखिए नाइन्टी नाइन और नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन कुहासा यानी पुलिंग हो जाएगा। घी जो है वो ऑप्शन नंबर बी यानी कि पुलिंग हो जाएगा इसका आंसर। मेरे दोस्तों इसी की तरह आप भी हमारे चैनल पर बने रहिए, आपको हर एक सब्जेक्ट का हर एक आंसर की मिलेगा और इसी के साथ क्लास टेंथ का ऑब्जेक्टिव शुरू होने जा रहा है महासंग्राम। थैंक यू, जय हिंद मेरे दोस्तों, थैंक यू।